Knowledge, knowledge, K N O W L A D G E, K N O W L A D G E, knowledge. तो एक चीज़ ध्यान में रखना है कि इसमें के साइलेंट है Knowledge में, ओके। तो Knowledge का अर्थ होता है ज्ञान, जानकारी, सूचना, विद्या, बोध, परिचय, ज्ञप्ति, प्रतीत या खबर। ज्ञान, जानकारी, सूचना, विद्या, बोध, परिचय, ज्ञप्ति, प्रतीत या खबर। तो Knowledge एक एग्जाम्पल से समझते हैं। Example number one, knowledge advances by steps not by leaps. ज्ञान छलांग से नहीं कदम से बढ़ता है। तो इस सेंटेंस में Knowledge का अर्थ है ज्ञान और स्टेप्स का मतलब है कदम बाय कदम, मतलब एक एकदम तुरंत से आपको ज्ञान नहीं आ सकता, आपको डेली कुछ ना कुछ पढ़ना पड़ेगा या किसी से सीखना पड़ेगा, धीरे धीरे आपका ज्ञान बढ़ता जाता है। लेकिन लीप्स का मतलब छलांग, एक ही छलांग में आप नहीं, मतलब एक ही बार में नहीं ज्ञान अर्जित कर सकते, फिर भूल जाएंगे आप। तो आपको धीरे धीरे कुछ ना कुछ पढ़ते रहना चाहिए। ओके, एक और एग्जाम्पल से समझते हैं। Knowledge is the antidote of fear. ज्ञान भय का प्रतिकार है, प्रतिकार मतलब एंटीडोट। तो इस सेंटेंस में Knowledge का अर्थ है ज्ञान, और इस सेंटेंस का एक डीप Meaning भी है कि अगर आपके पास ज्ञान है, आप अगर आप डेली डेली ज्ञान अर्जित कर रहे हैं तो आपको भय कम लगता है कि आप एग्जाम को पास नहीं कर पाएंगे, तो आप एग्जाम को बहुत आसानी से पास कर पाएंगे। अब आइए Knowledge का एंटोनिम अभी लोग सब जानते हैं, इग्नोरेंस। इग्नोरेंस।
अपनी ENGLISH को और बेहतरीन बनाने के लिए शेयर, सब्सक्राइब एंड लाइक करें and start now because tomorrow never comes.